Exercise one F question number one कह रहा है find a rational number between one upon four and one upon three. इससे पहले मैं आपको ये क्वेश्चन कराऊं, थोड़ा सा इसके बेसिक्स के बारे में जानते हैं। इसने हमसे कहा कि इन दोनों नंबर्स के बीच में रेशनल नंबर बताइए। आप मुझे इससे पहले ये बताइए कि थ्री और फाइव के बीच में क्या आता है? तो हर कोई कहेगा फोर आता है, लेकिन ये आया कैसे ये समझिए। आपने इन दोनों को ऐड करना है, कितना आएगा? थ्री प्लस फाइव एट, और एट को टू से डिवाइड कर देना है, क्या आया? फोर। बात समझ में आया? जब भी दो नंबर्स के बीच में रेशनल नंबर फाइंड करने को कहेगा, कितने? एक रेशनल नंबर, तो आप दोनों को प्लस करेंगे और वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई करेंगे। दोबारा देखो, जैसे मुझे ये निकालना था फोर, मुझे नहीं पता कि थ्री और फाइव के बीच में क्या आएगा, तो आपको हाफ से तो मल्टीप्लाई करना है और इन दोनों का सम कर लेना है, ठीक है। तो थ्री प्लस फाइव एट और वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई तो फोर। कुछ आपको समझ में आया हो तो आ जाइए इधर। तो देखिए इसमें हमसे कह रहा है कि रेशनल नंबर बताइए वन अपॉन फोर और वन अपॉन थ्री के बीच में। तो लैंग्वेज लिखेंगे क्या आप? आप कहेंगे रिक्वायर्ड नंबर जो आपको निकालना है वो रिक्वायर्ड नंबर इक्वल्स टू जो नंबर है उनका क्या करना है आपको सम, और किससे मल्टीप्लाई करना है वन अपॉन टू से। तो देखो आप क्या करें, वन अपॉन टू ऐसे लिखें। इसको सॉल्व करने के लिए आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। फोर और थ्री का एलसीएम ट्वेल्व, फोर को ट्वेल्व बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई, उस थ्री की वन से तो three plus three four the twelve, four की वन से तो फोर, यानी कि हमारा क्या आया वन अपॉन टू और ब्रैकेट में three plus four seven upon twelve. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो वन की सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो सेवन और टू की ट्वेल्व से करोगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर। अब ये क्या है पता है, ये सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर इन दोनों नंबर्स के बीच में रैशनल नंबर है। तो आप क्या लिखोगे, hence hence seven upon twenty four is a rational number lying between, ठीक है, one upon four and one upon three. I hope आपको समझ में आया होगा कि इसमें हम क्या कर रहे हैं। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर।